Hi friends, welcome to my channel. आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ chicken lababdar की recipe. अगर आप नॉनवेज खाने के शौकीन हैं तो एक बार ये chicken lababdar घर पे बना के खाइए, आप रेस्टोरेंट का चिकन खाना भूल जाएंगे। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल सा तरीका बताऊंगी ये chicken lababdar बनाने का। अगर आप फर्स्ट टाइम भी इसे ट्राई करेंगे ना तो भी बहुत टेस्टी बनेगा। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमें चाहिए चिकन। ये मैंने साढ़े छः सौ ग्राम चिकन लिया है, जिसको अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे मसाले। तो मसालों में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच डालेंगे चिकन मसाला। साथ ही में नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। यहाँ पे मैंने आधा छोटी चम्मच इसमें नमक डाला है। अब इसमें हम डाल देंगे दही, दो से तीन बड़े चम्मच। अगर आपको थोड़ी सी दही ज़्यादा डालनी है तो आप इसमें दही और ऐड कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखनी है इसमें दही आपको एकदम फ्रेश लेनी है, ज़्यादा खट्टी दही नहीं लेनी है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे एक घंटे के लिए रख देंगे। अब चलते हैं गैस की साइड। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। इसमें हम डाल देंगे प्याज, काजू, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी साइज़ की प्याज ली थी, जिसको इस तरीके से लंबा लंबा कट कर लिया है। अगर आप छोटी प्याज ले रहे हैं तो दो ले सकते हैं। दो हरी मिर्च ले लेंगे, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ ले लेंगे, दस से बारह काजू ले लेंगे, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डाल देंगे। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच खरबूजे के बीज। अगर खरबूजे के बीज नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपको काजू ज़रूर ऐड करनी है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से उबाल लेंगे। दो से तीन मिनट तक आपको इसे उबालना है, इससे ज़्यादा नहीं उबालना है। बस सारी जो चीज़ें हैं ना इसमें अच्छे से सॉफ्ट हो जानी चाहिए। तो बस तीन से चार मिनट इसको उबालने के बाद अब हम इसे छान लेंगे और इसी के साथ इसके ऊपर थोड़ा सा हम ठंडा पानी डाल देंगे, जिससे कि ये नॉर्मल हो जाए। और इसको थोड़ा सा ठंडा करने के बाद हम इसका एकदम फाइन पेस्ट बनाएंगे। तो अभी इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो गई हैं। अब हम इसे जार में डालेंगे और बिना पानी डाले इसका पेस्ट बनाएंगे। ध्यान रखें आपको इसे गरम-गरम को नहीं पीसना है, नहीं तो ये क्या है बाहर निकल जाएगा अगर आप ज़्यादा गर्म इसको पीसेंगे, ठंडा करके पीसना है। तो बस सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लेते हैं, एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे बिना पानी डाले। तो ये देखिए यहाँ पे ये जो पेस्ट है आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा। अच्छे से पीस गया है। फिर भी अगर आपको लग रहा है कि नहीं पीस रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, दो से तीन चम्मच। अब फिर से हम कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल और ऑयल को पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे। ऑयल की जगह पे आप देसी घी का यूज़ भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, इनको हम डाल देंगे। तो ध्यान रखें जो देसी टमाटर है वो हमें नहीं लेने, हाइब्रिड वाले इसमें टमाटर यूज़ करने हैं। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच नमक, साथ ही में डाल देंगे आधा छोटी चम्मच चीनी। तो बहुत ही थोड़ी सी चीनी डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी है।
इन दोनों को टमाटरों में अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटरों को अब हम ढक के पकाएंगे दो से तीन मिनट तक या तब तक जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो यहाँ पे हमें ये टमाटरों का पेस्ट बनाना है। अगर आपके पास घर में tomato puree अवेलेबल है जो मार्केट में मिलती है तो आपको ये टमाटर को यहाँ पे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास tomato puree नहीं है तो इसलिए मैं इस तरीके से इसका पेस्ट बना रही हूँ। अगर है घर में तो यूज़ कीजिए, स्पेशली बाहर से आपको tomato puree लाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और उन टमाटरों को अच्छे से ठंडा करने के बाद हम इसका पेस्ट बना लेंगे। अच्छे से पीसेंगे इसको, इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं और फिर से कढ़ाई में हम डालेंगे ऑयल। पाँच से छः बड़े चम्मच हम इसमें ऑयल डालेंगे और ऑयल के साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बटर, दो बड़े चम्मच। तो आप बटर या देसी घी कुछ भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बटर दिया है दो चम्मच और पहले इसे हल्का सा गर्म कर लेंगे। जैसे ये हल्का सा गर्म होगा हम इसमें डाल देंगे प्याज का पेस्ट जो हमने बना के रेडी किया है। बस आपको ध्यान रखना है यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको हाई नहीं रखना, मीडियम या लो टू मीडियम रखना है। तो ये सारा पेस्ट हम इसमें डाल देंगे और पेस्ट डालने के बाद इसे अच्छे से भून लेंगे। तो इसको भूनने में हमें ज़्यादा देर नहीं लगेगी क्योंकि जो प्याज और लहसुन का कच्चापन है वो निकल चुका है। इसे हमने उबाला है तभी उसका सारा कच्चापन निकल चुका है। बस इसे हल्का सा हमें भूनना है। तो बिना ढके ही बीच-बीच में चलाते हुए हम इसे भूनेंगे और ज़्यादा देर नहीं लगेगी इस प्याज को भुनने में। इसका हमें कलर वगैरह कुछ भी चेंज नहीं करना है, बस दो से तीन मिनट के लिए भूनना है। और दो से तीन मिनट के बाद ही आप देखेंगे इसमें से जो ऑयल है बिल्कुल अलग दिख रहा है और मसाला भी अच्छे से भुन गया है। अब यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे क्योंकि हम इसमें मसाले डालेंगे तो इस टाइम पे आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। तो मसालों में हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे देगी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और साथ ही में एक बड़ा चम्मच ही हम इसमें डाल देंगे चिकन मसाला और इन सारी चीज़ों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देगी लाल मिर्च आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, अगर है तो ज़रूर डालिए, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है, तो बस एक बड़ा चम्मच डालना है। सारी चीज़ों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस ये सारे मसालों को इसमें अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे टमाटर का पेस्ट जो हमने बना के रेडी किया है। तो ये देखिए यहाँ पे ये मैंने टमाटरों का पेस्ट रेडी कर लिया है, इसे हम इसमें डाल देंगे। और अब टमाटरों के साथ सारे मसालों को अच्छे से हम पकाएंगे ढक के। तो बस बीच-बीच में आपको इसे चलाते रहना है। यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई यूज़ की है तो ये जो मसाला है चिपक नहीं रहा है। कई बार क्या होता है अगर आप नॉर्मल कढ़ाई में इसे बनाते हैं तो वो चिपकता है क्योंकि हमने इसमें काजू डाले हैं ना, उसकी वजह से ही नीचे की साइड से चिपकता है। इसलिए गैस की फ्लेम को आपको हाई नहीं रखना है। बस अब इसे ढक देंगे और चार से पाँच मिनट तक हम सारी चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे। चार से पाँच मिनट के बाद ही आप देखेंगे इसमें से ऑयल बिल्कुल अलग दिख रहा है। बस आपको बीच-बीच में इसमें चलाते रहना है इसको। अगर आप नॉर्मल कढ़ाई में बना रहे हैं तो आप उसमें थोड़ा सा तेल या घी जो भी डाल रहे हैं थोड़ा सा एक दो दो चम्मच ज़्यादा ही डालें। बस अब सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे चिकन जो हमने Marinate किया हुआ है। यहाँ पे मैंने इस चिकन को एक घंटे के लिए रखा है। अगर आपके पास टाइम है तो आप दो से तीन घंटे के लिए रखिए, उससे और अच्छा टेस्ट आता है। बस ये मसालों के अंदर चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे। अभी यहाँ पे हमें इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे ये धीरे धीरे पकता जाएगा चिकन अपना पानी छोड़ता जाएगा। अगर आप शुरू में इसमें पानी डाल देंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा ये नहीं बनेगा चिकन। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। ढक के अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे और थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे धीरे धीरे चिकन अपना पानी छोड़ना शुरू कर रहा है। इसलिए आपको कभी भी इसमें शुरू में पानी नहीं डालना है। अगर आपको थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए तो आप बाद में पानी ऐड कर सकते हैं, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी आपको पानी यहाँ पे कब ऐड करना है। बस आपको बस अभी इसी तरीके से इसको चलाते रहना है, बीच बीच में जो ये नीचे की साइड से लगे ना। फिर से ढक देंगे और अच्छे से पकने देंगे। मतलब इसे हमें तब तक पकाना है जब तक चिकन अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता। ये देखिए यहाँ पे काफ़ी पानी छोड़ दिया है चिकन ने। अब हम इसे चलाएंगे और बीच बीच में आप चेक भी करते रहें, अगर चिकन सॉफ्ट हो गया है तो आप उस टाइम पे पानी ऐड कर सकते हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे मलाई। तो मैंने यहाँ पे दूध की जो फ्रेश मलाई होती है वो ली है, दो से तीन चम्मच। आपके पास अगर अमूल की फ्रेश क्रीम है तो वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो आपने देखा यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच इसमें मलाई डाली और इसी के साथ दो से तीन चम्मच पानी डाल दूँगी। अगर आपको इसमें ग्रेवी चाहिए तो आप इसी दौरान गर्म पानी करके इसमें डालें जितनी भी आपको ग्रेवी चाहिए। और वैसे भी ये जो chicken lababdar है इसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं होती है, इसलिए इसमें थोड़ी सी ग्रेवी आप कम ही रखें। तो दो से तीन चम्मच मैंने इसमें पानी डाला है, आप थोड़ा सा और भी डाल सकते हैं। और फिर इसको और हम पकाएं, क्योंकि अभी यहाँ पे जो चिकन आप देख सकते हैं पूरी तरीके से सॉफ्ट नहीं हुआ है, सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक हुआ है। और ढक के हम इसे पकाएंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो टोटल बीस से पच्चीस मिनट लगे हैं इस चिकन को पकने में। और आप देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि हमने इसमें मलाई डाली है। बस यहाँ पे ये थोड़ा सा नीचे की साइड से लग चुका है, तो धीरे धीरे इसको चला लेंगे। अब हम इसे चेक करेंगे ये सॉफ्ट हुआ है या नहीं। अगर सॉफ्ट नहीं हुआ है तो आप इसे और ढक के पका सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये जो चिकन है ना अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, ये देखिए। तो ये chicken lababdar बन के रेडी है। लास्ट में हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी को क्रश करके और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। मैंने यहाँ पे गरम मसाला नहीं डाला है, आप लास्ट में इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं।
और आप देख सकते हैं देखने में कितना यम्मी लग रहा है। तो एक बार इस तरीके से chicken lababdar बनाइए, मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और इसे सर्व करें गर्मा गर्म रोटी, बटर नान या राइस के साथ। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।